माई स्कूल माई स्कूल एफ्री डेइ इन होट अन कूल आई डेली गो तू माई स्कूल श्टूरेंट्स गूट मर्निंग फिरम फोनिक प्राइमर एक्टिविटी प्रिंट की बूप में आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे क्या लुखा है? राइट दा करेक्ट वर्ड यानि कि यहाँ पे जो पिचर्स दिये हैं उनके क्या वर्ड थे हमने आगे देखे तो वो जो सही करेक्ट वर्ड हो वो यहाँ पे लिखना है तो सबसे पहले यह जो पिचर है वो किसका है? मैंने आपको आगे बताए था क्या है किसका पिचर है boy boy यानि की लड़का तो यहाँ पे क्या लिखेंगे b o y यानि की boy फिर next यह जो पिचर है वो किसकी है क्या कहते है sob, sob यानि की rona, तो हम क्या लिखेंगे s o b यानि की sob फिर next आगे बढ़ते है ये जो पिचर है वो किसकी है मैंने आपको आगे बताया था उसे क्या कहते है लोग लोग यानि की लकड़ी का टुकड़ा फिनेक्स ये जो पिचर है वो किसकी है मैंने आपको बताया था टोई ती ओ वाई यानि की टोई टोई यानि की खिलोना फिर नेक्स आगे बढ़ते है यह जो पिच्चर है वो किसकी है मैंने आपको बताया था उससे क्या कहते है डॉग डी ओ जी यानिकी डॉग डॉग यानिकी कुटा फिर नेक्स यह जो पिच्चर है वो किसकी है डॉग उसको क्या कहते है बोमर्डा तो यहाँ पे क्या लेखेंगे टी ओ पी टॉप फिर नेक्स आगे पड़ते है यह जो पिच्चर है वो किसकी है मैंने आपको क्या बताया था सी ओ पी पॉब याने की बुट्टा जो मक्कई का बुट्टा आता है वो फिर नेक्स यह जो पिच्चर है वो किसकी है मैंने आपको बताया था उससे क्या कहते है M O P मॉप याने की जाडू तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि जो पिच्चर्स दिये है उनको जो करेक्ट वर्ड हो वो यहाँ पे लिखना है आगे बढ़ते है तो यहाँ पे इस पेज में क्या लिखा है Match the word with the picture यहाँ पे एक साइड पे हमें words दिये है और एक साइड पे picture दिये है तो उनको करेक्ट करके मिला के match करना है तो सबसे पहले क्या word लिखा है डोग तो यहाँ पे डोग का picture कहा दिखाई दे रहा है तो यह रहा डोग फिनेक्स क्या लिखा है लोग लोग यानि की लखडे का टुकडा तो यहाँ पे लखडे का टुकडा कहा दिखाई दे रहा है तो यह रहा लोग फिनेक्स लिखा है बोई बोई यानि की लड़का तो उसका पिचर कहा दिखाए दे रहा है तो यह रहा बोई फिर नेक्स क्या लिखा है टोई टोई यानि की खिलोना तो यहां पे खिलोना का पिचर कहा है तो यह रहा खिलोना फिर नेक्स क्या लिखा है कॉब कॉब यानि की मैंने आपको क्या बताया था बूटा तो यहाँ पे उसकी पिचर कहा है तो यह रहा कॉब फिर नेक्स लिखा है सॉब सॉब यानि की रोना तो यहाँ पे एक लड़की रो रही है कहा है तो यह रहा सॉब फिर next है mop, mop यानि की जारू, मैंने आपको बताय था mop यानि की जारू तो उसका picture कहा है, तो ये रहा mop, फिर next क्या लिखा है, top तो top का picture कहा है, तो ये रहा top, तो यहाँ पर ये जो words दिये हैं, उनको picture के साथ ऐसे correct करके match करना है आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर क्या लिखा है, circle the correct word, तो यहाँ पर जो picture दिये हैं, उनके दो option में word दिये हैं, उसमें से जो सही word हो, उसके उपर circle करना है तो सबसे पहले ये जो picture किसकी है, top, तो यहाँ पर top word कहां दिखाए दिरा है, तो ये रहा top, तो उसके उपर circle करना है फिर next ये जो picture किसकी है, boy, boy यानि की लड़का, तो यहाँ पर boy कहां लिखा है, तो ये रहा boy, तो उसके उपर circle करना है फिर next आगे बढ़ते हैं तो यह जो picture दिये हो किसकी है मैंने आपको बता था उसे क्या कहते है cop तो यहाँ पर cop word कहा है तो यह रहा cop तो उस पर circle करना है फिर next यह जो picture है वो किसकी है dog दोग यानि की कुत्ता तो यहाँ पर दोप्षन में क्या word दिये है लोग और डोग, तो डोग के उपर सरकल करना है, फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, तो ये जो पीचर दी है, वो किसकी है, मैंने आपको बताया था, उससे क्या कहते है, लोग, लोग यानि की लगड़ी का टुकड़ा, तो यहां पे लोग वर्ड कहा लिखा है, तो ये रहा लोग, तो उसके सरकल करना है, फिर नेक्स ये जो पीचर दी है, वो किसकी है, मॉप, मॉप यानि की जाडू, तो ये रहा मॉप वर्ड, तो उसके सरकल करना है, फिर नेक्स ये जो पीचर दी है, एक लड़की रो रही है, तो उसको क्या कहते है, तो यहां पर swap word कहा दिखाए दे रहा है तो यह रहा swap word तो उस पर circle करना है तो हमने यहां पर क्या देखा इस exercise में कि यहां पर यह जो picture दी है उसके option में दो-दो words विये है उसमें से जो सही word हो उसके उपर circle करना है Thank you बच्चो